हेलो दोस्तों, 7k Kitchen में आपका फिर से स्वागत है। तो चलिए आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ बहुत ही tasty HOLI SPECIAL एक ऐसे स्नैक्स की recipe जो बच्चे खाकर भी बहुत खुश होते हैं और बनाना भी बहुत आसान होता है। तो होली आ रही है दोस्तों, तो ये स्नैक्स एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही हेल्दी भी हैं और बहुत ही tasty भी हैं और बच्चों को तो बहुत पसंद आने वाले हैं। और अगर आपके घर में कोई मेहमान आ रहा है तो झटपट से इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही tasty बनती है। सबसे पहले जो है हम बना रहे हैं सोयाबीन के कबाब। सोयाबीन के कबाब बहुत ही tasty बनते हैं। ये आलू और सोयाबीन के बनते हैं दोस्तों, बहुत ही हेल्दी होते हैं। तो चलिए recipe करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पे मैंने ले लिए पानी और दो पैकेट लिए हैं मैंने सोयाबीन। ये दस दस रुपए के दो पैकेट होते हैं। तो सोयाबीन आप चाहे छोटी वाली लें चाहे मोटी वाली लें, जो छोटी और मोटी दोनों आती है तो बाजार में दोनों में से कोई भी ले सकते हैं, क्योंकि हमने इसे बॉईल करना है। बॉईल करने के बाद इसे हमने ग्राइंड कर लेना है। तो इस तरह से पानी में लेके इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे पहले। तो अच्छे से वॉश करने के बाद दोस्तों इसे हमने बॉईल करना है, जो बिल्कुल भी बिल्कुल ही जो है ना वो बिल्कुल वो हो जाए, बॉयल हो जाए, सॉफ्ट हो जाए एकदम। तो इसको सॉफ्ट करने के बाद अब हमने उतार लिया है। तो ठंडी कर लेंगे, ठंडा करके ठंडा पानी डाल लेंगे इसके अंदर। तो इसके अंदर अच्छे से निचोड़ने के बाद इसे हमें ग्राइंड करना है। आपके पास चाहे छोटी वाली भी होएगी तो भी चलेगी, मोटी वाली होएगी तो भी चलेगी। तो इस तरह से करना क्या है अब हमें, तो इस तरह से पानी को अच्छे से निचोड़ देना है। तो निचोड़ने के बाद दोस्तों करना क्या है, इसके अंदर डाल देंगे हम। तो इसे ग्राइंड करना है हमें, बिल्कुल बारीक कर देना है, जैसे बिल्कुल चूरा करते हैं ना। वैसे तो मार्केट में चूरा भी मिलता है इसका, अगर आप वो लाना चाहें तो वो भी ला सकते हैं, क्योंकि वो भी मिल जाता है आपको। वो इजीली मिलता नहीं है, कई शॉप पे मिलता है, कहीं पे नहीं मिलता। तो उसलिए मैं इसे इसे यूज़ करता हूँ जो मार्केट में अवेलेबल हो जाता है बहुत ही ईजी तरीके से। तो इसने ग्राइंड कर लिया है। तो देखिए इस तरह से दरदरा होना चाहिए, बिल्कुल पेस्ट नहीं होना चाहिए। और दोस्तों पानी को ना बिल्कुल अच्छे से निचोड़ लीजिएगा, क्योंकि इसके अंदर पानी रह जाएगा ना तो ये थोड़ी सी ढीली हो जाएगी, तो पेस्ट आपका नहीं बन पाएगा। तो इस बात का आप बहुत ही ध्यान रखिएगा इस recipe में, और बहुत ही आसान होने वाली है। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं दो बड़े आलू बॉईल करके, तो बॉईल कर लीजिए, उसे ठंडा कर लीजिए। तो इसके अंदर इसे डाल देंगे, अच्छे से मैश कर देंगे, क्योंकि हमें इसे मैश करना है दोनों चीज़ों को। तो यहाँ पे मैंने लिया है कटा हुआ हरा धनिया और पुदीना। इसके अंदर बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा, पुदीना इसके अंदर बहुत अच्छा फ्लेवर देता है। तो हरा धनिया और पुदीना काट लें, और अगर आप चाहें तो इसमें प्याज और खुद वेजिटेबल भी डाल सकते हैं, क्योंकि मैंने नहीं डाले हैं। तो यहाँ मैं डालूंगा स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच डालूंगा मैं यहाँ पे आमचूर पाउडर, आधा चम्मच डालूंगा मैं यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर, और थोड़ा सा डालूंगा मैं यहाँ पे गरम मसाला। और इसे बहुत ही अच्छा फ्लेवर देने के लिए मैं इसके अंदर डालूंगा थोड़ी सी चाट मसाला। तो यहाँ मैंने चाट मसाला डाला इसके अंदर।
तो अब मैं इसके अंदर डालूँगा बहुत ही टेस्टी सा एक ऑर्गेनो। थोड़ी सी ऑरिगेनो डालेंगे ना, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा इसके अंदर। और साथ ही में डाल दीजिए इसके अंदर चिली फ्लेक अगर आपके पास पड़े हैं तो। तो चिली फ्लेक्स भी जो इसके अंदर बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है। इसके अंदर साथ ही में डालूँगा मैं हींग, क्योंकि हींग इसके अंदर बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा, डाइजेस्ट के लिए बहुत ही अच्छा रहता है, आलू होते हैं। तो इस स्नैक्स को बनाने का बहुत ही मज़ा आता है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है चिली फ्लेक्स, चिली फ्लेक्स भी आप डाल दीजिए। तो चलिए इसको बाइंडिंग, पहली बात तो बाइंडिंग ये आलू देगा और दूसरी बाइंडिंग इसको देगा ये कॉर्नफ्लोर। दो बड़े चम्मच डालेंगे इसके अंदर हम कॉर्नफ्लोर, ये अरारोट भी होता है, इसे आप अरारोट भी कह सकते हैं। आपके पास दोनों चीज़ें सेम ही होती हैं, जो भी हो वो डाल दीजिएगा। तो चलिए इसे अच्छे से मिक्स करते हैं और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि एक अच्छी सी बाइंडिंग आ जाए इसके अंदर। और अगर आपको लगे कि अरारोट कम पड़ रहा है या बाइंड कम हो रहा है तो आप इसके अंदर थोड़ा सा एक आध चम्मच अरारोट और डाल सकते हैं। इसमें और कोई भी चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं है, ना ही बेसन, ना ही इसके अंदर हम मैदा डालेंगे, कुछ भी नहीं डालेंगे। क्योंकि मैदा अगर डालते हैं ना तो दोस्तों मैदे से ना जो है डो जो होता है ना वो ज़्यादा टाइट हो जाता है, तो जब बनता है तो उसके अंदर फिर मैदा मैदा आता है। तो मैदा बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। तो इसके अंदर कॉर्नफ्लोर और इसी से बाइंडिंग बहुत ही अच्छी आएगी। तो इस तरह से इसे अच्छे से मैश कर लेना है साथ ही में। तो चलिए मैश हो गए हैं। तो शेप आप दोस्तों कोई भी आप दे सकते हो, चाहे तो आप कबाब की शेप दे सकते हो, चाहे आप बाइट की शेप दे सकते हो या हार्ट की शेप दे सकते हो। शेप आपके ऊपर है, आपके ऊपर डिपेंड करती है कि आप शेप कौन सा देना चाहते हो। तो यहाँ पे मैंने एक तो कबाब की शेप दी है, इस तरह से देखिए गोल गोल करके इसे प्रेस कर देंगे। तो इस बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों, किनारी कोई भी ना फटे और अच्छे से इसको रोल करिएगा, फिर उसके बाद प्रेस करिएगा। तो इस तरह से आपको करना है ताकि अगर अगर आपका साइड किनारी खुली रहेगी ना तो फिर वो तेल के अंदर जाके जो है खुलने का डर होता है। तो आपको इस तरह से रोल करना है, रोल अच्छे तरीके से करना है। रोल करने के बाद अच्छे से प्रेस कर लेना है और फिर सारी किनारी इसकी सील करनी है। इसे अच्छे से अगर आपको लगे कि हाथ में चिपक रहा है तो थोड़ा सा तेल लगा सकते हैं, नहीं तो आप हल्का हल्का पानी भी इसके ऊपर लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। पानी आप ना ही लगाइए तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि जब आप वो तेल में जाएगा तो उससे छींटे उड़ते हैं, तो तेल का ही यूज़ कीजिएगा। तो अब मैंने दे रहा हूँ कुछ इस तरह से, जैसे पोटैटो बाइट्स होते हैं ना, तो उसकी शेप दे रहा हूँ। तो आप शेप कोई भी दे सकते हो, अगर आपको शेप देनी नहीं भी आ रही है तो कोई बात नहीं, आप इसे ऐसे पकौड़ों की तरह भी छोटे-छोटे तल सकते हैं। तो किसी भी एंगल से आप इसे तल सकते हैं, तो आपके ऊपर है कि आप कौन सी शेप इसे देना चाहते हैं, जो आपके बच्चे पसंद करते हैं। आप इसे राउंड शेप भी दे सकते हैं। तो इस तरह से आप शेप दे दीजिए। तो यहाँ पे मैंने बना के रख लिए हैं, तो इसको करेंगे हम फ्राई। तो ये देखिए बनकर तैयार हो गए हैं ये हमारे। और ये आप बना के सुबह भी रख सकते हैं, जैसे आपके तुरंत मेहमान आए तो फटाफट इन्हें फ्राई कीजिए और फटाफट उनके आगे सर्व कीजिए। और इसे रखना चाहें तो आप डीप फ्रीज पे भी रख सकते हैं।
तो तेल हमारा गर्म हो गया है तो तेल की जो हीट है वो लो मीडियम ही रहनी चाहिए, ज़्यादा हाई नहीं होनी चाहिए। अगर हाई होएगी तो वो ऊपर से कच्चे पक जाएँगे और अंदर से कच्चे रह जाएँगे। तो इस बात का बहुत ध्यान रखिएगा क्योंकि क्रिस्पी क्रंची तभी बनते हैं जब उसको अच्छी सी हीट मिले और तेल का टेम्परेचर उतना होना चाहिए जितना कि उनको चाहिए होता है। तो चलिए इसे तेल में एकदम से भी दोस्तों ज़्यादा नहीं डालने हैं, बिल्कुल बाइट ज़्यादा नहीं डालनी क्योंकि अगर आप ज़्यादा डालेंगे तो तेल का टेम्परेचर लो हो जाएगा और बिल्कुल सोगी हो जाएँगे, ये खाने में बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगेंगे। तो इस बातों का आप ध्यान रखेंगे ना, छोटी-छोटी बातों का, तो आपके बाइट्स भी बहुत ही अच्छे बनेंगे और बहुत ही अच्छे स्नैक्स बनेंगे। तो डालने के तुरंत बाद ही इसमें चम्मच वगैरह कुछ भी नहीं चलानी है दोस्तों। तो दो मिनट का वेट करने के बाद जब ये नीचे से तला छोड़ देंगे तो उसके बाद आप इसे चलाइएगा। तो इस तरह से ये देखिए, अब ये गोल्डन क्रिस्पी होने लगे हैं। तो इसे गोल्डन क्रिस्पी करने के लिए हल्का हल्का इसे चलाते रहिए ताकि बिल्कुल जले नहीं और गैस का फ्लेम जो है बिल्कुल लो मीडियम रखेंगे। तो इस तरह से इसे चलाते रहेंगे। तो ये गोल्डन और क्रिस्पी होने तक इसे फ्राई करेंगे। तो ये देखिए गोल्डन क्रिस्पी हो गए हैं। तो इस तरह से इसे चलाते जाइएगा तो ताकि ये अच्छे से बन जाए। तो लीजिए बनकर तैयार हो गए हैं बहुत ही टेस्टी से सोयाबीन के कबाब। और ये देखिए बिल्कुल भी तेल एब्जॉर्ब नहीं करेंगे अगर आप छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखेंगे। तो चलिए इसके साथ खाने वाली बहुत ही टेस्टी सी एक बाइट, एक जो डिप की रेसिपी बनाएँगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है मेयोनीज, मेयोनीज और टोमेटो केचप की जो डिप बनाएँगे हम, बहुत ही टेस्टी बनती है दोस्तों। एक बार ये रेसिपी को जरूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच मेयोनीज ली है, तो एक बड़ा चम्मच लिया है मैंने टोमेटो केचप। अब टोमेटो केचप में यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, आप चाहें तो ऑर्गेनो भी डाल सकते हैं, उससे और अच्छा फ्लेवर आएगा। पर मैंने यहाँ पे दो चीज़ें ही डाली हैं मेयोनीज के अंदर। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस डिप को दोस्तों एक बार खा के ज़रूर देखिएगा, किसी भी स्नैक्स के साथ मज़ा आ जाएगा, स्वाद को दुगना कर देगा, बहुत ही टेस्टी होता है। तो इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो मिक्स करने के बाद ये डिप बनकर तैयार हो गई है। तो चलिए करते हैं इसे सर्व। HOLI SPECIAL होली है तो बढ़िया बढ़िया स्नैक्स तो बनते ही हैं, तो होली में आप भी इंजॉय कीजिए और इंजॉय कीजिए। तो, तो अब आ रही है होली और आप होली पे ये स्नैक्स फटाफट और झटपट से बनाकर आप मेहमानों के सामने रखिए, आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। तो ये थी एक छोटी सी रेसिपी HOLI SPECIAL. तो आपको सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। तो आपको भी हैप्पी होली। तो बनाइए और।